हेलो गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम ये होवर इफेक्ट कैसे बना सकते हैं by using HTML and CSS। इसमें बेसिकली क्या है, एक मेन डिव है, मेन डिव के अंदर हमारे पास दो सब डिव्स हैं। तो जैसे ही मैं पहले डिव पे होवर करूँगा तो वो पूरा एक्सपैंड हो जाएगा। सिमिलरली जैसे मैं दूसरे डिव पे होवर करूँगा तो वो भी एक्सपैंड हो जाएगा। हर एक डिव के अंदर एक बैकग्राउंड इमेज लगाई हुई है। सो बेसिकली इससे कूल इफेक्ट्स आ रहा है। आप इसके अंदर कोई भी टेक्स्ट भी लिख सकते हो, अपना कोई भी टैग यूज़ कर लेना, तो सिंपली यहाँ पे टेक्स्ट भी आ जाएगा। तो देखते हैं इसको, इसकी हम कोडिंग कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने क्या करा हुआ है कि index dot H T M L नाम की फ़ाइल बना रखी है। डेस्कटॉप के अंदर एक फ़ोल्डर लिया हुआ है। फोल्डर के अंदर मेरे पास एक इमेजेस नाम का फोल्डर जिसके अंदर हमारे पास दो इमेजेस हैं एंड एक index dot H T M L की फ़ाइल है। सो ये हमारा टेक्स्ट एडिटर है। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, HTML का बेसिक स्ट्रक्चर लिखना है और इसके अंदर हम लिख देंगे C S S effect. Body tag के अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले लेंगे सेक्शन टैग। आप डिव भी ले सकते हो सेक्शन के अलावा, और उसके अंदर हम लिखेंगे दो दो डिव टैग बनाएंगे। एक की क्लास दी मैंने बॉक्स वन, इसको बंद कर दिया एंड सिमिलरली इसको कॉपी करा, देन इसकी हमने क्लास दे दी बॉक्स टू। अब हम इनकी स्टाइलिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा, स्टाइल टैग लिखा। स्टाइल टैग के अंदर अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले सेक्शन को स्टाइलिंग दे देते हैं, T I O N section. तो हमने इसका क्या करा, जो विड्थ है सेक्शन की विड्थ हमने दी हम 350 पिक्सल्स एंड जो हाइट है हम उसकी देंगे 450 पिक्सल्स। और अभी के लिए बॉर्डर दे देते हैं, बॉर्डर 1 पिक्सल सॉलिड रेड। और अगर हम जाके देखें अभी कॉपी कॉपी फाइल पाथ की तो लोड नहीं थी वैसे, यहाँ पे पेश करा तो यहाँ पे हमारे पास इतना आ गया है, ठीक है। अब हमने इसके अंदर क्या करना है, इसको मैंने पोजीशन दे देनी है रिलेटिव। बाय डिफ़ॉल्ट मैंने इसको पोजीशन दे दी है रिलेटिव। अब मुझे इसको सेंटर में लाना है। एक सेंटर में लाने का तरीका है कि मैं बॉडी टैग के अंदर क्या लिखूं, मैं इसका डिस्प्ले कर दूं फ्लेक्स डिस्प्ले, और जस्टिफाई कंटेंट मीन सारे कंटेंट को आप क्या करो सेंटर में ले आओ। अलाइन आइटम्स, जो भी अलाइन आइटम्स हैं उनको भी आप क्या करो सेंटर में ले आओ। मीन्स अलाइन आइटम्स क्या करेगा, वर्टिकली उसको सेंटर में ले आएगा, बट उसके लिए आपको हाइट भी डिफाइन करनी पड़ेगी। तो हाइट मैं कर देता हूँ hundred V H, V H, V H means view port की हाइट। सो हाइट डिफाइन करने से वो क्या होगा, बिल्कुल सेंटर में ले आएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो सेंटर में यहाँ पे आ गया। हमारा कंसर्न सेंटर में लाना नहीं है, आप सेंटर में तो पोजीशन एब्सोल्यूट दे के या रिलेटिव दे के भी आसानी से ला सकते हो, टॉप और लेफ्ट से फिफ्टी फिफ्टी परसेंट दे के। अब हमने देखना है कि इसके अंदर हम क्या करेंगे, अब हमने इतना कर लिया, इसको सेंटर सेंटर में जो भी लाना है वो ले आए। अब सेक्शन के अंदर जो मेरा सेक्शन ये टैग है, सेक्शन टैग के अंदर जो मेरा डॉट बॉक्स वन है, डॉट बॉक्स वन है, अब मुझे इससे, अब मुझे इसके साथ वो करना है, क्या नाम है, इसमें चेंजेस करने हैं। तो इसमें क्या करूँगा, सबसे पहले मैं इसकी विड्थ दूंगा hundred percent, hundred percent, hundred percent mean जितनी इसकी पेरेंट की विड्थ है उतनी ही ले ले। हाइट भी मैं दे दूंगा हंड्रेड परसेंट। एंड अभी के लिए इसके बैकग्राउंड, बैकग्राउंड हाइफन कलर दे देते हैं, दैट इज़ रेड। एंड इसकी पोजीशन दे दी एब्सोल्यूट ताकि ये उसके ऊपर आ जाए। पोजीशन एब्सोल्यूट दे दी। अब मैं जाके अगर देखूँ तो मेरे पास ये आ रहा होगा, हम्म, ये रेड आ रहा है। अब हम क्या करेंगे कि, अम, इन दोनों को ना एक सबसे पहले कॉमन वो भी दे देते हैं, कॉमन प्रॉपर्टी। इसका रीज़न मैं बताता हूँ, common class, sorry common class दे दी। कॉमन क्लास देने से क्या होगा, दोनों में जो कॉमन प्रॉपर्टीज आ रही है उसको हम एक ही उसमें, मतलब एक ही क्लास में डिफाइन कर देंगे, हमें अलग अलग डिफाइन नहीं करनी है। अब हम जैसे इसके बैकग्राउंड इमेज देते हैं, बैकग्राउंड हाइफन इमेज, तो हमने लिखा यू आर एल। अब dot dot slash, dot dot slash मतलब पीछे जाने के लिए, हम सी, सॉरी CSS में तो है ही नहीं, हम, हम HTML के अंदर ही काम कर रहे हैं तो उसमें डॉट डॉट की ज़रूरत नहीं है। तो हम लिखें इमेजेस फोल्डर के अंदर जो इमेज का नाम है, इमेज का नाम था बिल्ली डॉट जे पी जी। तो अगर मैं देखूँ, हम्म, यहाँ पे इमेज मेरी आ चुकी है। अब हमने क्या करना है, अभी वो आपको इसलिए नहीं दिख रही होगी क्योंकि मैंने उसके बैकग्राउंड पोजीशन सेट नहीं करी है। अब हम लिखेंगे सेक्शन टैग के अंदर जो हमारा डॉट बॉक्स है, मीन्स जो मैंने कॉमन प्रॉपर्टीज़ देनी है, बैकग्राउंड इमेज कर दी, background hyphen size means cover. अब बैकग्राउंड हाइफन पोजीशन क्या कर दो, सेंटर सेंटर। हम्म, ये आगे मेरे बैकग्राउंड पोजीशन सेंटर सेंटर आगे। अब मुझे इस पर वो देना है, क्या नाम है, आ, ये मैंने कर दिया, इतना कर दिया। अब मुझे उसकी सेटिंग करनी है जो मेरा बॉक्स टू है उसको सेक्शन के अंदर जो मेरा डॉट बॉक्स टू है, मीन्स ये वाला जो डिव है इस पे चेंजेस करने हैं। अब इसके लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले हमने आम, इसकी विड्थ, सॉरी ये जो ये ये भी प्रॉपर्टीज़ जो हैं ये कॉमन ही आएंगी, इसको तो बार बार देने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे विड्थ एंड हाइट भी कॉमन हो गया, एंड पोजीशन, बैकग्राउंड कलर, हाँ जी।
हम यहाँ पे लिखेंगे background hyphen image then U R L images folder के अंदर जो मेरी इमेज का नाम है C plus plus dot P N G P N G. अब यहाँ पे जो हम यूज़ करेंगे वह है clip path property. Clip path polygon means मुझे एक पॉलीगन शेप बनानी है। अब उसके कोऑर्डिनेट डिफाइन करने हैं, जैसे कि ये है, अब इसके ये वाले जो है इसके कोऑर्डिनेट डिफाइन करने हैं, जैसे ये वाला कोऑर्डिनेट, ये वाला कोऑर्डिनेट, ये वाला कोऑर्डिनेट। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे zero zero means x axis से ज़ीरो, वाई एक्सिस से ज़ीरो, कॉमा। अब सेकंड कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स एक्सिस से हंड्रेड परसेंट एंड वाई एक्सिस से ज़ीरो कॉमा। देन मुझे क्या करना है, एक्स एक्सिस से ज़ीरो, वाई एक्सिस से हंड्रेड परसेंट। सो अगर हम जाके देखें अभी तो देख सकते हो, मीन्स ये वाला जो पोर्शन है ये हो गया एक्स एक्सिस ज़ीरो, वाई एक्सिस से ज़ीरो, ये एक्स एक्सिस से हंड्रेड, वाई एक्सिस से ज़ीरो, और ये वाला जो पोर्शन है एक्स एक्सिस से ज़ीरो, वाई एक्सिस से हंड्रेड। अब मैं इसका जो मैंने बॉर्डर लगाया था वो हटा देता हूँ। कहाँ लगाया बॉर्डर, ये रहा। यहाँ पे मैंने बॉर्डर इसको हटा दिया है, ये कर दिया है। हम्म, अब मैंने क्या करना है, जब मैं सेक्शन जो मेरा जो मेरा सेक्शन टैग है डॉट बॉक्स टू, उस पर जब माउस लेके जाऊँ मीन्स होवर करूँ तो क्या होना चाहिए। उससे पहले हम ट्रांजिशन दे देते हैं इस पर डॉट बॉक्स पे, ताकि वो दोनों पे काम करे। ट्रांजिशन, सो हम यहाँ पे लिखेंगे वन सेकेंड ईज, ताकि जब भी मैं एक स्टेट से दूसरी स्टेट जा रहा हूँ तो वो ट्रांजिशन कितने सेकंड्स ले, मीन्स वो एक सेकंड का चेंज ले। अब यहाँ पे आ गया सेक्शन के अंदर डॉट बॉक्स टू के अंदर, जब डॉट बॉक्स टू पे जब मैं होवर करूँ तो क्या हो, तो आप होवर करने पे हमने करना क्या है, यहाँ पे देखो जैसे ही मैं इस पर होवर कर रहा हूँ तो मेरा जो ये वाला कोऑर्डिनेट है ना, ये वाला, ये यहाँ पे आकर एक्सपैंड हो रहा है। मतलब अभी तीन कोऑर्डिनेट्स है ना, उनको चार कोऑर्डिनेट्स करने हैं मुझे। तो ये वाला कोऑर्डिनेट क्या होगा, ये होगा एक्स एक्सिस से हंड्रेड परसेंट, वाई एक्सिस से हंड्रेड परसेंट। तो मुझे ये करना है, तो मैंने इसको कॉपी करा, कंट्रोल सी, यहाँ पेस्ट करा, ये हो गया पहला कोऑर्डिनेट, ये हो गया दूसरा। अब बीच में मुझे तीसरा कोऑर्डिनेट क्या कहते हैं, आ, ये वाला हो गया मेरा तीसरा कोऑर्डिनेट। ये कितना था, ये था मेरा एक्स एक्सिस से hundred percent and Y axis Y axis से ज़ीरो परसेंट, और ये वाला तीसरा कोऑर्डिनेट होगा, ये वाला चौथा कोऑर्डिनेट होगा। तो मुझे तीसरे कोऑर्डिनेट पे क्या करना है, hundred percent, hundred percent and then यहाँ पे कॉमा। अब मैं जाके अगर देखूँ अपना तो देख रहे हो ये हो रहा है, बट ये वो ट्रांजिशन जो स्मूथ ट्रांजिशन है वो नहीं आ रहा है। उसका रीज़न पता है क्या है, क्योंकि यहाँ ऊपर हमने तीन कोऑर्डिनेट्स दिए, यहाँ पे तीन कोऑर्डिनेट्स दिए और यहाँ पे चार कोऑर्डिनेट्स दिए, इसलिए ये स्मूथ इफेक्ट नहीं आ रहा। अब इसको सही करने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो थर्ड जो ये सेकंड कोऑर्डिनेट है ना, मीन्स ये वाला कोऑर्डिनेट, ये वाला जो कोऑर्डिनेट है ना, इसको आप क्या करो, सेकंड कोऑर्डिनेट है ना, इसको एक और बार लिख दो। मीन्स जो थर्ड कोऑर्डिनेट है वो भी मेरा सेकंड कोऑर्डिनेट ही होगा, मतलब सेम पोजीशन पे होगा, स्पेस जीरो देन कॉमा। तो अब देख रहे हो कि इसमें भी चार कोऑर्डिनेट हो गए एंड इसमें भी चार कोऑर्डिनेट हो गए। तो बेसिकली इससे क्या होगा, एक स्मूथ इफेक्ट आ जाएगा। अब आप जाके अगर देखोगे, ये देख रहे हो स्मूथ इफेक्ट आ गया ना। इसकी थोड़ी ट्रांजिशन की स्पीड ज़ीरो पॉइंट सिक्स कर देते हैं, ज़्यादा धीरे चल रहा है। हम्म। तो अब इसमें हमने क्या करा, ये पहला कोऑर्डिनेट हो गया, दूसरा कोऑर्डिनेट, तीसरा कोऑर्डिनेट भी इधर ही आया और चौथा कोऑर्डिनेट मेरा यहाँ पे आ गया। और जब क्या हुआ, जब मैंने इस पर होवर करा तो मैंने तीसरे कोऑर्डिनेट को यहाँ से चक के बस यहाँ पे कर दिया, बस इतना डिफरेंस है। यहाँ से उठाया तीसरे कोऑर्डिनेट को और यहाँ पे यहाँ पे लाके उसको प्लेस कर दिया। अब हमने क्या करना है, जब मैं इस पे दूसरी इमेज पे होवर, दूसरे मतलब डिव पे होवर कर रहा हूँ तो चेंज मेरा सिर्फ पहला डिव ही हो रहा है, तो मुझे पहले डिव पे काम करना है। मतलब कि जब मैं सेकंड डिव पे होवर कर रहा हूँ तो पहले डिव पे क्या इफेक्ट हो। तो ये हो गया मेरा। अब जो मेरा ये है बॉक्स वन, मतलब कि जो बॉक्स वन पे सेक्शन के अंदर जो मेरा डॉट बॉक्स वन है, डॉट बॉक्स वन है, उस पर जब मैं होवर करूँ तो किस पे चेंजेस होने चाहिए, बॉक्स टू पे। मतलब कि ये ये वाला मेरा बॉक्स टू है ऊपर वाला और नीचे वाला मेरा बॉक्स वन है, तो बॉक्स टू पे चेंजेस होने चाहिए। तो बॉक्स टू पे चेंजेस के लिए हम यूज़ करेंगे कौन सा, C S S selector use करेंगे, जो कि हमारा sibling selector, C S S general sibling selector, जिसको हम लिखते हैं टिल्ड सिंबल से। ये जो ये सिंबल है ना टिल्ड सिंबल से, इसको हम उससे डिफाइन करते हैं। तो मतलब सेक्शन टैग के अंदर जो मेरा बॉक्स वन है, जब मैं उस पर होवर करूं तो उसका जो सिबलिंग है, उसका जो सिबलिंग है, क्या नाम है उस सिबलिंग का, बॉक्स टू, उस पर क्या इफेक्ट। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो मेरा सेक्शन टैग है, ये जो सेक्शन टैग है वो एक्ट कर रहा है एज अ पेरेंट किसके लिए, ये दो जो डिव टैग्स है ना, जो बॉक्स वन और बॉक्स टू जिनकी क्लास है, ये जो डिव टैग्स हैं उनके लिए सेक्शन टैग एक्ट कर रहा है एज अ पेरेंट। तो ये दोनों क्या हुए, ये दोनों टैग्स हुए सिबलिंग्स। तो हमने बेसिकली यहीं पे ये जो सेक्शन टैग है उसके अंदर जो मेरा बॉक्स वन है, जब मैं उस पर होवर करूँ तो उसका जो सिबलिंग है that is box two, means ये, उस पर क्या इफेक्ट हो, और उसके लिए हम लिखते हैं ये सिंबल, because क्योंकि आप ऐसे डायरेक्टली उसको टारगेट नहीं कर सकते कि बॉक्स वन के ना वो अंदर है और ना वो कहीं और है, मतलब उसका एज अ सिबलिंग है, अलग टैग है ना। तो हमने अगर किसी और पे होवर करने पे किसी और पे इफेक्ट डालना है तो हम ऐसे उसको टारगेट टारगेट कर सकते हैं।
ठीक है। तो इसके लिए अब हम क्या करना है, अब हमने यहाँ पे कर लिया, जब मतलब बॉक्स वन पे जब मैं होवर करूँ तो बॉक्स टू पे क्या इफेक्ट होना चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इसको कॉपी करेंगे, कंट्रोल सी यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, और जो इसका लास्ट है ना यहाँ पे हंड्रेड परसेंट की जगह क्या कर देंगे, ज़ीरो परसेंट। तो उससे क्या होगा कि जो हमारी जो वो, आ, आ, जो हमारा बॉक्स टू है वो एकदम ऊपर को चल जाएगा। सो अब मैं जाके अगर आउटपुट देखें यहाँ पे तो ये हमारे पहली, आ, पहला जो डिव है पूरा जा रहा है। जब मैं इस पर ये जो नीचे वाली इमेज है या फिर नीचे वाला डिव है उस पर होवर करूँगा तो एग्जैक्टली ये भी ऊपर जा रहा है। तो इसके अंदर आप क्या कर सकते हैं, अगर आप कोई चेंजेस चाहें तो इसके अंदर टेक्स्ट वगैरह भी लिख सकते हैं या फिर कोई हेडिंग्स वगैरह थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन डिस्क्राइब कर सकते हैं, अपने हिसाब से आप अपने चेंजेस कर सकते हैं। सो गाइज आई होप आपको ये जो मेरा ट्यूटोरियल है पसंद आया होगा। अब आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot.